Hey guys welcome back to channel. आज की वीडियो काफी इंपॉर्टेंट होने वाली है क्योंकि ROUND 2 की डेट्स आ चुकी है COMEDK की। 3 अगस्त से ये डेट चालू हो रही है। ROUND 2 आपका 3 अगस्त से चालू हो रहा है। आज देख रहे हो वीडियो तो कल चालू हो रहा है और कल देख रहे हो तो आज आपका ROUND 2 चालू हो रहा है। काफी सारे ऐसे बच्चे हैं जिनने अपनी चॉइस फिलिंग ROUND 1 में बहुत गलत करी है। उनकी 15,000 रैंक, 20,000 रैंक, 30,000 रैंक पे जो उन्होंने चॉइस फिलिंग करी है बहुत गलत करी है। और यहां पे मैं आपकी मदद करना चाहता हूं। इस वीडियो में ROUND 2 की सारी पॉसिबिलिटीज देखेंगे, डेट्स को एनालाइज करेंगे कि कब आपको रिपोर्टिंग करनी है, ROUND 3 की क्या डेट्स होंगी, ए टू जेड हम ROUND 2 का पूरा यहां पे बताएंगे कि क्या-क्या ऑप्शंस आपके पास आते हैं। सेकेंडली, जिनकी चॉइस फिलिंग गलत हुई है उनके लिए हमारे बैच में special discount coupon code launch करा है। बहुत बच्चों की रिक्वेस्ट आई थी भैया हमें आपकी मदद चाहिए, तो आपको वो कूपन कोड मैं दे रहा हूं आज, और ये कूपन कोड अगले 3 दिन तक वैलिड रहेगा। और इस कूपन कोड से आपको 800 से 900 रुपए फ्लैट ऑफ मिल जाएगा। सीधा Counselling बैच में आपको प्ले स्टोर में आके ऐप डाउनलोड करना है। Counselling बैच का जो कूपन कोड है वो है Counselling, कैपिटल में C O U N S E double L I N G, Counselling। ये है कूपन कोड, डालना जाके सीधा तुम्हें 800 से 900 रुपए ऑफ मिल जाएगा। तुम बैच में आ सकते हो। कल हमारी बैच में मीटिंग है, डाउट सेशन होगा, प्लस चॉइस फिलिंग मैं आपको प्रोवाइड करूंगा खुद बना के, अगर आपको चाहिए तो मैं आपकी बनाने में भी हेल्प करूंगा, ठीक है। मीटिंग में हम आपके सारे डाउट सॉल्व करेंगे और आपको कम्युनिटी भी मिलेगी, एक ऐसे बच्चों की कम्युनिटी जो फ्यूचर में एक इवेंट्स होगा, जो मैं खुद वहां पे इवेंट अटेंड करूंगा, मतलब जो इवेंट कराने वाला हूं, तो वो भी मिलेगा, जिससे आपको सबसे पहला अपना एक्सक्लूसिव एक इवेंट जहां पे आप पार्टिसिपेट करोगे वो इवेंट हम लोग ऑर्गेनाइज कराएंगे, जिसको हम मीटअप बोलने वाले हैं या छोटा सा आप कह सकते हो नेटवर्किंग इवेंट बोलने वाले हैं। तो ये फायदा होने वाला है Counselling बैच के अंदर आपको, और जितने भी सारे colleges के बच्चे हैं उनके सीनियर्स हैं उनसे मिलने का मौका मिलेगा, क्योंकि उस इवेंट में वो भी आएंगे और आप इस कम्युनिटी का पार्ट होगे। ये सिर्फ Counselling बैच नहीं होगा, ये एक प्रॉपर कम्युनिटी होने वाली है टेलीग्राम पे जो हम आपके साथ शेयर करेंगे। तो सीधा Counselling बैच में मिलते हैं। सेकेंडली आ जाओ सीधा ROUND 2 की बात करते हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हो आपकी 3 अगस्त से लेकर 5 अगस्त के बीच में चॉइस फिलिंग स्टार्ट हो जाएगी, ठीक है। चॉइस फिलिंग आपकी यहाँ पे स्टार्ट होने वाली है, मतलब आज आप वीडियो देख रहे हो, कल आप वीडियो देख रहे हो, जब भी आप वीडियो देख रहे हो आपकी चॉइस फिलिंग स्टार्ट हो चुकी है और आप बहुत गलती करने वाले हो, मैं जानता हूं। तो इसके लिए आप हमारे Counselling बैच में आ सकते हो। मैं आपकी पर्सनली हेल्प करूंगा कि किस कॉलेज को किस ऑर्डर में रखना है। आप CMRIT को ऊपर रख रहे हो, NMIT को नीचे रख रहे हो, आपके ऑर्डर मैंने देखे हैं बहुत बच्चों ने जिनने मेरे को इस नंबर पे पर्सनल मैसेज करा है nine seven six triple one eight three zero five पे, वहाँ पे मैं बच्चों के डाउट सॉल्व करता हूँ, वन टाइम डाउट सॉल्व कर देता हूँ, मतलब एक दो बार रिप्लाई कर देता हूँ, क्योंकि वहाँ पे मेरे पास बहुत मैसेजेस आते हैं। बट मैंने उनकी चॉइस फिलिंग देखी और मैं उनको बोलता हूँ यार बेटा आप बैच में इनरोल हो जाओ, मैं आपको डिस्काउंट कूपन कोड दे दे रहा हूँ, बट आप इतनी गंदी चॉइस फिलिंग मत करो कि जिससे आपको इतना गंदा कॉलेज मिले इतनी अच्छी रैंक पे। पाँच हज़ार पे बच्चे यार क्या चॉइस फिलिंग कर रहे हैं, तेरह हज़ार पे इतनी, मतलब तेरह हज़ार भी ठीक ठाक रैंक है, उसमें भी बहुत गंदी चॉइस फिलिंग कर रहे हैं। अगर आप इस सिचुएशन में हो यार, मैं आपकी जेन्युइनली हेल्प करना चाहता हूँ। उसके लिए हमने कूपन कोड भी रिलीज करा है। कूपन कोड है आपका C O U N S E double L I N G, क्या है S E double L I N G counselling I N G, ठीक है। ये आप जाके Mera Mentor App पे कूपन, वहां पे Counselling बैच है, वहां पे अप्लाई कर दो यार ये कूपन कोड। और उसके बावजूद भी कोई भी आपको डाउट्स है वो आप मेरे को इस नंबर पे पूछ सकते हो, ठीक है। ये नंबर मैंने यहाँ पे दे दिया है। और 1.25x पे वीडियो लगा लो, वीडियो थोड़ी सी लंबी होगी क्योंकि ROUND 2 पूरा एक्सप्लेन करने वाला हूँ। दो दिन के अंदर चॉइस फिलिंग करनी है, वहां पे मैं आपकी मदद करूंगा। कल से मेरे सेशन चा-, लगातार चालू हो जाएंगे, हर एक सेशन दो-दो घंटे का होता है मेरा, आराम से पूरा ढंग से मैं colleges के बारे में बताता हूँ। सेकेंडली, इनने डिसीजन मेकिंग और रिपोर्टिंग के लिए दोनों दिन के लिए इन लोगों ने टाइम कितना दिया है, पांच दिन का टाइम दिया है दोनों ने, ठीक है। अगर आपको कोई भी डिसीजन बनाना है, एक्सेप्ट, अपग्रेड, फ्रीज, विड्रॉ वाला, तो आप पांच दिन के अंदर कर सकते हो, ठीक है। अगर आप अपग्रेड करते हो तो आपको रिपोर्टिंग नहीं करनी, अगर आप फ्रीज करते हो, एक्सेप्ट एंड फ्रीज करते हो तो आपको रिपोर्टिंग करनी है। और अगर आपको रिफंड चाहिए तो रिफंड के लिए इन लोगों ने छह दिन दिए हैं। छह दिन के अंदर आप ये डिसीजन ले सकते हो कि आप रिफंड करना चाहते हो। रिफंड के लिए आपको विड्रॉ करना पड़ेगा सीट से, ठीक है। और जो भी एक्सेप्ट एंड फ्रीज कर रहे हैं कैंडिडेट, उनको स्ट्रिक्टली रिपोर्ट करना है। तो मेरा मानना यह है अगर आप एक्सेप्ट एंड अपग्रेड करो वो ज़्यादा बेटर है रेदर देन उसको फ्रीज करो, ठीक है। और आपको अगर रिफंड चाहिए तो this is the last option, this is the last option, क्योंकि इसके बाद ROUND 3 में आपको नहीं मिलेगा ऑप्शन ये। This is the last option for your refund. बहुत बच्चे यार सब्सक्राइब नहीं करते यार, प्लीज सब्सक्राइब कर दो चैनल को, आप ही के लिए वीडियो बना रहे हैं, इतनी डेडिकेटेड और डेप्थ में वीडियो बनाने वाले हैं, आपको जरूरत नहीं पड़ेगी। प्लीज सब्सक्राइब कर दो, ये चैनल आपके बहुत आगे काम आने वाला है। इवेंट्स के बारे में हम बताएंगे बैंगलोर के, ठीक है। अब हम जल्दी से नीचे चल लेते हैं कि ROUND 2 के अंदर आपके लिए क्या-क्या चीजें होने वाली है। Only saved preference will be consider. अब देखो बेटा, यहाँ पे जिनने ROUND 1 में अपनी प्रेफरेंस ऑर्डर लिस्ट गलत बनाई है उनको यहाँ पे थोड़ा सा डिसएडवांटेज होने वाला है, उनको अपनी प्रेफरेंस ऑर्डर लिस्ट वही मिलेगी, उसी में उनको चेंजेस करने पड़ेंगे। तो यार अभी भी आपके पास ROUND 2 में मौका है, ROUND 2 में आपको एडिट करने का ऑप्शन मिलता है, तो ठीक है। अगर आप सही में एक अच्छा कॉलेज चाहते हो तो Counselling बैच में आ जाओ, क्योंकि वहां पे मैं आपकी personally, personally one on one help करने वाला हूँ। सेकेंडली, जनरल मेरिट स्टूडेंट्स के लिए जो चॉइस फिलिंग उनने ROUND 1 में कंसिडर करी जाएगी जो उनने भरी थी, ठीक है।
और candidate who are not allotted any seat, भाई बहुत होशियार चंद है जिन लोगों ने कुछ भी नहीं भरा है तो उनको कंसिडर करा जाएगा, बट उनकी वाली प्रेफरेंस नहीं बनानी पड़ेगी, उनको नहीं देखनी पड़ेगी पूरी, ठीक है। जो भी है seated allotted in earlier round show in the green screen. Okay, all candidate who chose accept and upgrade और reject and upgrade in round will have a option add, remove, reorder in their preference. इसका मतलब आप कर सकते हो उस सेव्ड प्रेफरेंस ऑर्डर लिस्ट में अपनी नई ब्रांच ऐड कर सकते हो, रिमूव कर सकते हो, रीऑर्डर कर सकते हो। तो टेंशन लेने वाली बात नहीं है अपनी चॉइस फिलिंग में। और ये आपकी सीट पे आएगा, मतलब जो भी आपको अलॉटेड सीट है उसके ऊपर वाली जितनी प्रेफरेंस है उनको आप कर सकते हो। सपोज करो आपको सेवेंथ ऑर्डर वाली अलॉट हुई है तो sixth, fifth, fourth, three, two, one पे आप ऑर्डर कर सकते हो, ऐड कर सकते हो, कर सकते हो चेंजेस वो सारे। उसमें मैं आपकी हेल्प करूंगा। कोई भी डाउट होता है इस नंबर पे मैसेज कर दो, बट मैं यहाँ पे बहुत कम रिप्लाई कर पाऊंगा क्योंकि मेरा सारा ध्यान, मेरा सारा ध्यान Counselling बैच में है। ऑलरेडी मैंने डिस्काउंट कूपन कोड दे दिया है वीडियो में, आप जाके पीछे देख सकते हो। आगे बढ़ते हैं, सब्सक्राइब नहीं करते हो यार, प्लीज सब्सक्राइब कर दो, ठीक है। तो ये सारे रूल्स आपके लिए फॉलो होंगे, ठीक है। जो यहाँ पे बहुत बच्चों का डाउट है कि भैया हमें कोई सीट मिली क्या हम भर सकते हैं, यस आपको कंसिडर करा जाएगा, ठीक है, आपको कंसिडर करा जाएगा, कोई टेंशन की बात नहीं है, आप भरोगे, ओके। अब हम और नीचे आ जाते हैं यहाँ पे, अब हम और समझते हैं कि हमारे पास क्या-क्या ऑप्शंस आने वाले हैं, क्या-क्या चीज़ें हम करने वाले हैं ROUND 2 में। तो देखो यार, ROUND 2 में अगर आपके पास आपने ROUND 1 में एक्सेप्ट एंड फ्रीज करा तो बहुत नॉर्मल सी बात है, आप Counselling से बाहर आपने सीट फ्रीज करके रिपोर्टिंग कर ली है, ठीक है। तो ROUND 2 में जिन लोगों ने एक्सेप्ट एंड अपग्रेड करा, जो बहुत बच्चों ने करा, उसके ऊपर हम बात करते हैं। तो आपको आगे चल के ROUND 2 में ऑप्शन आएगा एक्सेप्ट एंड फ्रीज का, एक्सेप्ट एंड अपग्रेड का, ये दो ऑप्शन आपको देखने को और मिलेंगे, ठीक है। आप विड्रॉ भी कर सकते हो, ऐसी बात नहीं आप विड्रॉ नहीं कर सकते, आप विड्रॉ भी कर सकते हो Counselling से, ठीक है। अब जिनने रिजेक्ट एंड अपग्रेड करा है, मतलब जिनने फर्स्ट राउंड में कोई सीट नहीं ली है, वो एक्सेप्ट फ्रीज कर सकते हैं, एक्सेप्ट अपग्रेड कर सकते हैं, रिजेक्ट अपग्रेड कर सकते हैं, रिजेक्ट विड्रॉ कर सकते हैं, ठीक है। अब जिनने रिजेक्ट विड्रॉ करा तो वो तो Counselling से बाहर हो गए। अब एक फेज आता है कि जिन लोगों को ROUND 1 में कोई सीट अलॉट नहीं हो रही है या जिनको ROUND 1 में सीट आई, वो जो फेज 1 वाले बच्चे हैं, और तो उनको क्या ऑप्शन आएगा, उनके लिए भी चारों ऑप्शंस खुले रहेंगे। मतलब ऑल दो सीधी सी बहुत सिंपल सी बात है, इसमें कुछ ज़्यादा कंफ्यूजन होना नहीं चाहिए। एक्सेप्ट फ्रीज वाले, रिजेक्ट विड्रॉ वाले बच्चों को हटा दिया जाए तो बाकी सारे बच्चों ने जो ऑप्शन चूज करा है उनके लिए चारों ऑप्शंस खुले रहेंगे, ठीक है।
अगर एक चीज, एक चीज disclaimer, after round 2 allotment reject and upgrade candidates of round 1, reject and upgraded candidates मतलब जिनने सीट रिजेक्ट करी हो वो और, और अच्छा अपग्रेडेशन जाते हैं, who are allotted, who are not allotted any seat in round 2। Suppose करो आपको ना राउंड 1 में आपने सीट ली, राउंड 2 में भी आपको सीट नहीं मिली, तो क्या होगा? तो the system will consider them as a reject and upgrade. अगर आपको कोई सीट नहीं मिलती राउंड 1 में तो सिस्टम ऑटोमेटिकली उसको रिजेक्ट एंड अपग्रेड कंसिडर करेगा and they will go to round 3, वो डायरेक्टली राउंड 3 में चले जाएँगे। तो बेटा यहाँ पे मैं एडवाइस करता हूँ कि अपनी चॉइस फिलिंग को बहुत आराम से भरना, क्योंकि ये इंपॉर्टेंट होने वाला है कि आप चॉइस फिलिंग कैसे भरने वाले हो, क्योंकि ये ना हो तो ज़्यादा बेटर है। आपकी चॉइस फिलिंग में ऐसा होना चाहिए कि राउंड 2 में आपको कोई तो कॉलेज मिलना चाहिए, ठीक है। क्यों? In case the candidate does not wish to go round 3, such candidate can click on exit button to exit the counselling process. अगर आपको आगे नहीं बढ़ना तो आप एग्जिट कर सकते हो, बट मैं चाहता हूं कि आपको राउंड 2 में कोई ना कोई सीट मिले, ठीक है। तो प्लीज इस चीज का ध्यान रखना, इसलिए मैं कह रहा हूं हमने कूपन कोड निकाला है, बहुत बच्चों के कहने पे हमने निकाला है। ऑल्दो हमारा बैच बंद हो गया था, बट फिर भी बहुत बच्चों की मेहनत से जो मैसेज कर रहे हैं, मेहनत मतलब जो उनने मेहनत करके मतलब एग्जाम में जो मार्क्स लाए हैं और उसके बाद Counselling में वो छोटी-छोटी एरर कर रहे हैं, एक अच्छे कॉलेज को नहीं रख रहे हैं, बेकार कॉलेज को ऊपर रख रहे हैं, कौन सी ब्रांच उनको ऊपर रखनी चाहिए, वो इसमें इतनी एरर कर रहे हैं कि राउंड 1 में उनको बेकार कॉलेज मिला है। मेरे सामने की बात है, मैं स्क्रीनशॉट दिखा सकता हूँ, बट मैं उनकी हेल्प करना चाहता हूँ। यहाँ पे हमने कूपन कोड दे रखा है यार, अगर आपको और भी हेल्प चाहिए, देखो यार कूपन कोड से ये हो जाएगा कि आपको एक बहुत हैवी डिस्काउंट मैं यहाँ पे दे रहा हूँ। आपको मेरा मेंटर पे जाना है, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके देखो यार, ठीक है। कूपन कोड दे दिया already, C O U N S E double L I N G. उसके बावजूद भी कोई प्रॉब्लम आ रही है तो आप मेरे को नंबर में मैसेज कर सकते हो, ऑलरेडी दे रखा है, ठीक है। अगर हम यहाँ पे अब बात करें राउंड 2 के फाइनल फेज में कि क्या क्या होने वाला है, जो आप वहाँ पे डिसीजन लेने वाले हो। राउंड 1 में अगर आपने एक्सेप्ट एंड अपग्रेड करा है तो आप क्या क्या कर सकते हो, क्या क्या नहीं कर सकते, वो हम बताने वाले हैं। Implement not taking any action, अगर आप राउंड 2 में कोई एक्शन नहीं लेते, uh, will be consider as a accept and freeze, इस बात का ध्यान रखना। अगर आपने राउंड 2 में यहाँ पे कोई, uh, ऑप्शन नहीं देखा तो आपको यहाँ पे एक्सेप्ट एंड फ्रीज वाला ऑप्शन कंसिडर करना पड़ जाएगा, ठीक है। <clears throat> ठीक है, if applicable for the latest allotted college has to be paid at the college time at the reporting, ठीक है। कुछ, अ, दस बीस हज़ार की मिसलेनियस फीस होती है, वो आपको देनी पड़ती है, ठीक है। अगर आपने राउंड 2 में एक्शन लेना बहुत इंपॉर्टेंट है, नहीं तो वो रिजेक्ट एंड विड्रॉ कर लेगा। अगर आप एक्सेप्ट एंड फ्रीज करते हो तो आपको इस कॉलेज में जाना है और फीस पे करनी है, ठीक है, अगर आप रिजेक्ट एंड अपग्रेड कर रहे हो, रिजेक्ट एंड अपग्रेड कर रहे हो, will not consider in the further round, और उसके बाद आप रिजेक्ट एंड विड्रॉ कर रहे हो तो आपको ये रिफंड वाला ऑप्शन है, ये रिफंड वाला ऑप्शन है। कौन सा वाला ऑप्शन है? रिफंड वाला, जब आप रिजेक्ट एंड विड्रॉ कर रहे हो, ठीक है। थर्ड सिनेरियो कि आपको ROUND 1 में कोई सीट अलॉट नहीं हुई, no seat allotted in ROUND 1, in case कोई भी सीट आपको अलॉट नहीं हुई आपकी प्रेफरेंस ऑर्डर लिस्ट के अकॉर्डिंग, ठीक है, ये बात पढ़ लेना according to your preference order list, क्योंकि ये कई बच्चों ने करा है, ठीक है। Will be consider as reject and withdraw and will not consider for the further rounds. Round 2 में ये तब है जब आप implication of not taking action on any allotment in ROUND 2, अगर आप कोई भी एक्शन नहीं लेते हो अपने ROUND 2 पे, अगर आपने बिल्कुल पोर्टल खाली छोड़ा हुआ है, मुझे कोई एक्शन नहीं लेना अपनी, तो आपके ये ऑप्शंस पे ये कॉन्सिक्वेंसेस होंगे। रिजेक्ट एंड अपग्रेड पे ये कॉन्सिक्वेंसेस होंगे, एक्सेप्ट एंड अपग्रेड पे ये वाले कॉन्सिक्वेंसेस होंगे। तो अपने पोर्टल पे, अपनी चॉइस फिलिंग पे काफ़ी ध्यान देना। ROUND 2 is very important, ROUND 2 काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है, रिस्क नहीं ले सकते ROUND 2 में हम, ठीक है। थोड़े बहुत पैसे जा रहे हैं, ठीक है, बट हम ROUND 2 में रिस्क नहीं ले सकते। क्यों? क्योंकि आपके 2.81 लैक्स यहाँ पे फंसे हुए हैं जो आपने ROUND 1 में पे करे हैं, और इसके लिए आप 1% भी रिस्क नहीं ले सकते। मैं ये बता रहा हूँ, 1% भी नहीं रिस्क ले, मतलब क्यों लेना यार। और भाई सब्सक्राइब कर दो, आप ही के लिए चैनल है, और आगे ROUND 2 में डेप्थ में वीडियो बनाएंगे, ठीक है। अब मसले पे आ जाते हैं, मसला करना क्या है, ठीक है। बहुत सिंपल सा सॉल्यूशन देने वाला हूँ, ज़्यादा कॉम्प्लिकेट नहीं करूँगा इस चीज़ को, ठीक है। सबसे पहले ROUND 2 आपका स्टार्ट हो चुका है, ठीक है। ROUND 2 में करो अपनी पहले चॉइस फिलिंग, ठीक है। अब चॉइस फिलिंग तुम्हें लगता है कि तुम कर सकते हो, बहुत अच्छी बात है, बट अगर नहीं कर पाते हो तो कूपन कोड दे दिया already, COUNSELLING, ठीक है। कूपन कोड भरो, मैं तुम्हारे साथ वन ऑन वन बैठ के यहाँ पे हेल्प करने वाला हूँ। मीटिंग होगी, वहाँ पे हम तुम्हारी चॉइस फिलिंग बनाएंगे। 2 दिन के अंदर का मैं 1 घंटे के अंदर तुम्हारी पूरी चॉइस फिलिंग बना दूंगा, ठीक है। क्योंकि यहाँ पे तुम्हारे 2.5 लाख रुपए का सवाल है मेरे भाई, 2.5 लाख रुपए का सवाल है, ठीक है। वो तुम्हें Counselling बैच में मिल जाएगा, Mera Mentor app को डाउनलोड कर लेना। 4.6 की रेटिंग है भाई ऐप की, ठीक है। Mera Mentor app डाउनलोड कर देना। चॉइस फिलिंग करनी है कब से? 3 से लेके 5 तारीख के बीच में, तो टेंशन लेने की बात नहीं है, 2 दिन है हमारे पास जब भी आप ये वीडियो देख रहे हो, 5 तारीख से पहले ही करनी है, ठीक है। और डाउट्स वहाँ पे हम आपके Counselling में सॉल्व करेंगे।
पाँच तारीख के बाद सात के आसपास आपका रिजल्ट आएगा, सात में आपका रिजल्ट आएगा, ठीक है। रिजल्ट में कुछ नहीं करना, एक्सेप्ट एंड अपग्रेड करना है, चुपचाप से एक्सेप्ट एंड अपग्रेड कर देना है, ठीक है, और ROUND 2 में जाना है। अगर आपको Counselling से बाहर होना है तो सीधा रिजेक्ट एंड विड्रॉ करना है, रिजेक्ट एंड विड्रॉ करना है, ठीक है। रिजेक्ट एंड विड्रॉ करना है, क्यों? क्योंकि आपको रिफंड चाहिए अपने ढाई लाख रुपए का या दो लाख रुपए का जो भी आपने दिए हैं, ठीक है। ये दोनों ऑप्शन मेन है, कंसिडर करना, ना फ्रीज करना ना कुछ करना है, बट एक्शन लेना है, एक्शन लेना है। सब्सक्राइब कर दो भाई, इतनी मेहनत से बता रहे हैं, सब्सक्राइब अभी तक नहीं करा तो लाइक मार दो, सब्सक्राइब कर दो, एटलीस्ट ये सब कर दिया करो, ओके। तो ये चीज़ आपको करनी है, बहुत मोटी मोटी चीज़ है, ये बहुत सिंपल है, इसको हम इतना सिंपल मैं बस करके बता रहा हूँ, और कुछ नहीं करना। आगे बढ़ना है Counselling में तो एक्सेप्ट एंड अपग्रेड करो। आपको रिफंड चाहिए Counselling से, आगे नहीं बैठना तो रिफंड लेके आगे बढ़ो, उससे ज़्यादा कुछ नहीं करना। चॉइस फिलिंग भैया बहुत बच्चों ने बहुत गंदे तरीके से भरी है, मैं अभी भी अगेन रिपीट कर रहा हूँ, कोई डाउट है अपनी चॉइस फिलिंग में तो मेरे को यहाँ पे भेज सकते हो, ठीक है, इस नंबर पे nine seven six triple one eight three zero five WhatsApp करना, उससे ज़्यादा कुछ नहीं, कॉल वॉल नहीं होता इस नंबर पे, ठीक है। व्हाट्सअप पे मैसेज करना, मैं ट्राई करूँगा आपको आंसर करने का, बट मैं अभी भी कह रहा हूँ शायद आंसर कर पाऊँ, क्योंकि मेरा सारा ध्यान अपने Counselling बैच में होने वाला है। दो दिन मेरे लिए बहुत हेक्टिक होने वाले हैं। मैं Counselling बैच में जितने बच्चे हैं उनकी हेल्प करने में लगा रहूँगा, क्योंकि बीच में हमने Counselling बैच बंद कर दिया था, बट काफ़ी सारे बच्चों के इस नंबर पे मैसेज आया कि भैया हमें Counselling बैच में आना है, हमें डिस्काउंट चाहिए, तो हमने ऑलरेडी डिस्काउंट दे रखा है। तो ठीक है, जाके ऐप डाउनलोड करो, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, लिंक कमेंट में दे रखा है, जाओ डाउनलोड करो। और कल मिलते हैं बैच में, कल मिलते हैं मीटिंग में, क्योंकि मीटिंग बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है जो मैं कल करने वाला हूं, अगर आप आज वीडियो देख रहे हो। और ये कूपन कोड आपका सिर्फ तीन दिन के लिए वैलिड है, थ्री डेज वैलिडिटी है, तो प्लीज़ कर लेना। मिलते हैं अगली वीडियो में ROUND 2 की या ROUND 3 की, तब तक all the best for the Counselling. और ये फेस काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है, हल्के में मत लेना इसको, ठीक है।